कि Self वा कर दोस्तों कितना अच्छा होना अगर हम अपना56 खुद तियार कर सके उन इंग्रिडियन्स के साथ जो हमारे बालों को सूट करते हूं मारक यूट पो बहुत सारे शैंपू मिलते हैं लेकिन क्या उन में सच में वो सारे इंग्रिडियन्स डले होते हैं क्या वो सच में इतना जादा अच्छा होता है इतना जादा असरदार होता है पता नहीं छोड़िए उन कैमिकल्स वाले शैंपू को चलिए हम अपना शैंपू खुद दियार करते हैं यहां पर एक चमच मेथी और कुछ रीठे मतलब 15-20 रीठे हमने रात को धो करके भीगो कर दीजे गुड़हल के फूल दो से तीन उन की पंखुडिया तोड़कर डाल दीजे और गुड़हल के पत्ते भी डालिएगा और फ्रेश एलोवरा लीजेगा उसे पहले थोड़े पानी में रख लीजेगा तक येलो जल निकल जाए उसके पाद पीस-पीस कट करके उसे भी या जाएगा आप इसे यूभी इस्तमाल कर सकते हैं लेकिन हम इसे मार्केट जैसा शेंपू बनाएंगे तो मिक्सी में पड़ चला दीजे बिलकुल मार्केट की तरह शेंपू तयार हो जाएगा इसके इसके साथ शेंपू करके देखेबी इतने क्लीन हो जाएंगे ना बि निकाल करते हैं तो टेंशन बिल्कुल ना ले इसका समादן नहीं करने जा रहे हैं तो जितने वी इंग्रीडियंट से पानी कर पीस लेंगे और उसके बाद इसमें डॉल चाहिए जाग बन रही है तो इस तरह से में कपरा ले लें यह दाल से असे निचोड़Ooh सब्सक्राइबर फैमली उन्हें मैं पूरी तरह से एक्स्प्लेंग जरूर करूंगी रीठा एक नैचरल सोप है इसलिए से सोप नट कहा जाता है पुराने जमाने से लेकर आज तक सोने चांदी को स्टमकाने के लिए रीठा का इस्तमाल किया जाता है किसी तरह कोई डिटरज जाग बनती है क्योंकि यह एक नैचरल सोप है तो मैंने इसमें किसी तरह का कोई और शैंपू या सोप इस्तमाल नहीं किया है यह रीठा का अपना ही जाग है मतलब वह नैचरल सोप है इसलिए इस तरह का फोम बनाता है आप आपके मन में कोई सवाल नहीं होगा यहां पर शिकायत रहती है ना कि जो भी होम में शैंपू बगार होते हैं उसमें जाग नहीं बनती तो अगर इठा आप इस तरह से डालेंगे तो इसमें जाग भी बनेगी और यह आपके बालों को आपके स्कैल्प को पूरी तरह से क्लीन भी करेगा बाकी जो इसकी क्वालिटीज है आपके बालों में शाइन देना आपके बालों को मुलायम बनाना आपके बालों का जढ़ना रोकना आपके बालों की ग्रोथ शुरू करना यह सारे बेनेफिट्स बिना किसी नुकसान के आपको मिलने वाले हैं मतलब क्योंकि इसमें कोई ऐसे केमिकल नहीं है जो आपके बा तो आप शेंपू को फ्रीज में रखें और जब भी आपको अपने बालों में शेंपू करना हो थोड़े पहले निकाले और उसका इस्तमाल करें जो पतला वाला जो शेंपू है उसका इस्तमाला पहले कर लें